इसी प्रकार हम देखें कि दिन के समय नदी के किनारों की रेत वो बहुत गर्म होती है, जबकि नदी का पानी गर्म नहीं होता, जबकि दोनों में समान धूप पड़ रही है। सूरज की रोशनी यानी कि ऊष्मीय ऊर्जा रेत और पानी दोनों में समान है, लेकिन रेत ज़्यादा गर्म है जबकि पानी कम गर्म है। इसका मतलब जब हम किसी वस्तु को ऊष्मा देते हैं तो वो उसकी प्रकृति पर भी निर्भर करता है कि वो किस पदार्थ का बना है, साथ ही उसकी द्रव्यमान पर भी निर्भर करता है। यदि आप एक कप पानी गर्म कर रहे हैं और आपने पतीले में, बड़े पतीले में एक बर्तन में बहुत सारा पानी लिया है और दोनों को समान ऊष्मा दी जा रही है, आप बताइए कि दोनों में से कौन सा पानी जल्दी उबल जाएगा? वही जिसकी मात्रा कम है। इसका मतलब दिए गए, अ, ऊष्मा से जो ताप में वृद्धि हो रही है वो निर्भर करती है उस वस्तु के द्रव्यमान पर। साथ ही हम देखेंगे कि अगर द्रव्यमान दोनों का बराबर है तब हम देखें कि समान ऊष्मा दी जाने पर भी किसी वस्तु के ताप में ज़्यादा वृद्धि हो जाती है और किसी वस्तु के ताप में कम वृद्धि। जैसे कि हमने दो निश्चित द्रव्यमान की वस्तुओं को रखा है, एक लोहा और एक लकड़ी। हमने देखा था कि लोहा का तापमान अधिक बढ़ गया था और लकड़ी का तापमान नहीं बढ़ पाया था। इसका मतलब किसी वस्तु को यदि ऊष्मा दी जाती है तो उसके ताप में कितनी वृद्धि होगी वो निर्भर करती है उसके द्रव्यमान पर और उसकी प्रकृति पर भी। और इसी आधार पर यदि हम समीकरण लिखें तो ऊष्मा की दी गई मात्रा वो निर्भर करती है द्रव्यमान पे, उसके समानुपाती होती है। दी गई ऊष्मा की मात्रा समानुपाती होती है ताप में परिवर्तन के और साथ-साथ पदार्थ की प्रकृति पर। इन दोनों सूत्रों को एक साथ कंबाइन करने पर हम लिख सकते हैं Q समानुपाती है m डेल्टा T के। और जब हम समानुपाती का साइन हटाते हैं, एक नियतांक लगाएंगे और वो नियतांक यहाँ पर लिखा जाएगा S से, और यहाँ पर S जो है वो उस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्मा कहलाती है या फिर विशिष्ट ऊष्मा धारिता। यदि इस सूत्र से हम देखें तो विशिष्ट ऊष्मा धारिता S बराबर होगी Q upon M delta T। और इसका SI मात्रक देखें तो Q जो कि ऊष्मा है, ऊष्मा का SI मात्रक होता है जूल, तो हम लिखेंगे जूल। द्रव्यमान जिसको हम SI मात्रक में, अ, लिखते हैं केजी, तो इसका SI मात्रक हो जाएगा केजी। और ये ताप में परिवर्तन, इसको हम नाप रहे हैं डिग्री सेल्सियस में, तो इस विशिष्ट ऊष्माधारिता का SI मात्रक होगा जूल प्रति केजी प्रति डिग्री सेल्सियस। यदि सूत्र में हम m बराबर 1 रखें और डेल्टा टी बराबर भी वन रखें। उस कंडीशन में S बराबर हो जाएगा Q, यानी कि किसी भी पदार्थ की विशिष्ट ऊष्माधारिता या विशिष्ट ऊष्मा ऊष्मा की वो मात्रा होती है जो किसी एकांक द्रव्यमान के पदार्थ के ताप को एक डिग्री सेल्सियस परिवर्तित कर दे। अब इसको हम और दूसरे तरीके से समझने की कोशिश करें कि विशिष्ट ऊष्माधारिता आखिर ऊष्मा की मात्रा ही तो है जो कि पदार्थ के ताप में वृद्धि कर रही है। तो आपको यदि दो पदार्थ दिए गए हैं, एक की विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक है और एक की विशिष्ट ऊष्माधारिता कम, और आपसे पूछा जाए कि इन दोनों में से कौन पहले गर्म होगा, तो उसका आंसर क्या होना चाहिए। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में भी आता है, थोड़ा घुमा फिरा कर एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछा जाता है। तो जिस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक है वो पदार्थ देर से गर्म होगा, क्योंकि विशिष्ट ऊष्माधारिता ऊष्मा की वो मात्रा है जो उसके ताप में एक डिग्री सेल्सियस की वृद्धि कर रही है। तो जब उसकी ऊष्माधारिता अधिक होगी, मतलब उसमें ऊष्मा की मात्रा भी अधिक होगी जो उसके ताप को परिवर्तित कर रही है। तो जिस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्माधारिता अधिक होगी वो देर से गर्म होगा और देर से ठंडा भी होगा, और जिस पदार्थ की विशिष्ट ऊष्माधारिता कम है वो जल्दी गर्म हो जाएगा और जल्दी ठंडा भी हो जाएगा। तो आइए अब हम विशिष्ट ऊष्माधारिता को अच्छी तरह से समझने के लिए इससे जुड़ा एक प्रश्न बनाते हैं।
तो चलो बच्चों, हम विशिष्ट ऊष्माधारिता से जुड़ा हुआ एक आंकिक प्रश्न बनाते हैं। यदि 25 ग्राम कॉपर का तापमान 25 डिग्री सेल्सियस से 75 डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए 487.5 जूल ऊष्मा देनी पड़ती है, तो कॉपर की जूल प्रति ग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस में व्यक्त विशिष्ट ऊष्मा क्या होगी? बच्चों, हमने जाना कि विशिष्ट ऊष्माधारिता का एसआई मात्रक जूल प्रति केजी प्रति डिग्री सेल्सियस होता है, पर जब प्रश्न में ही हमें पूछा जा रहा है कि विशिष्ट ऊष्मा का मान जूल प्रति ग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस में व्यक्त करना है, तो यहाँ पर कॉपर का द्रव्यमान को केजी में कन्वर्ट करने की आवश्यकता नहीं है। हम कॉपर का द्रव्यमान यदि 25 ग्राम दिया गया है तो हम 25 ग्राम लेके ही प्रश्न को हल करेंगे। तो सूत्र अनुसार Q बराबर M S delta T होता है, जहां पर Q दी गई ऊष्मा होती है, M पदार्थ का द्रव्यमान, S विशिष्ट ऊष्मा और डेल्टा T ताप में वृद्धि होता है।
तो यहाँ पे प्रश्न के अनुसार Q बराबर 487.5 जूल है, M बराबर 25 ग्राम है और डेल्टा T यानी कि ताप में वृद्धि ये 25 degree Celsius minus 25 degree Celsius होगी। ये सारे मान इस सूत्र में रखने पर हमें प्राप्त होगा 487.5 joule equal to 25 gram into S into 75 degree Celsius minus 25 degree Celsius. इसे आगे हल करें तो 487.5 joule equal to 25 gram into minus करने पर यहाँ पर हमें प्राप्त होगा 50 डिग्री सेल्सियस इंटू एस। यहाँ से S बराबर हो जाएगा 487.5 joule upon 25 gram into 50 degree Celsius. अब इसको हम गणितीय कैलकुलेशन कर कर सरल कर लेंगे, जहाँ से S का मान हमें प्राप्त होगा 0.39 जूल प्रति ग्राम प्रति डिग्री सेल्सियस। तो इस प्रकार हम विशिष्ट ऊष्मा धारिता का मान इस प्रश्न में ज्ञात कर सकते हैं।
अब ऊष्मा से जुड़ा हुआ एक अगला कॉन्सेप्ट हम समझते हैं, जिसे ऊष्माधारिता के नाम से हम जानते हैं। ऊष्माधारिता और विशिष्ट ऊष्माधारिता, ये दोनों ऊष्मा से जुड़े हुए दो अलग-अलग टॉपिक हैं। विशिष्ट ऊष्माधारिता ऊष्मा की वह मात्रा होती है जो किसी भी पदार्थ के एकांक द्रव्यमान के ताप में इकाई वृद्धि करे, जबकि ऊष्माधारिता ऊष्मा की वह मात्रा होती है जो संपूर्ण द्रव्यमान के ताप को एक डिग्री सेल्सियस वृद्धि कर दे। तो इसके अनुसार हम ऊष्माधारिता का सूत्र कुछ इस प्रकार लिख सकते हैं। ऊष्माधारिता बराबर द्रव्यमान इंटू विशिष्ट ऊष्मा। तो ऊष्माधारिता बराबर होगा m इंटू एस और इसका मात्रक होगा, द्रव्यमान का मात्रक होता है केजी और विशिष्ट ऊष्माधारिता का मात्रक होता है जूल प्रति केजी डिग्री सेल्सियस। तो यहाँ से ऊष्माधारिता का मात्रक हो जाएगा जूल प्रति डिग्री सेल्सियस। अब हम ऊष्मा और ताप से जुड़ा हुआ एक दैनिक जीवन का उदाहरण लेते हैं। हम नहाने के लिए गर्म पानी करते हैं और एक बाल्टी में बहुत ज़्यादा पानी गर्म कर लेते हैं, पर वो पानी इतना गर्म होता है कि हम उससे डायरेक्ट नहा नहीं सकते। तो हम क्या करते हैं, हम एक और बाल्टी लेते हैं और गर्म पानी और उसमें थोड़ा सा ठंडा पानी मिक्स करते हैं। जितना ताप हमको चाहिए रहता है उतना तापमान हम एडजस्ट कर लेते हैं और उसके अनुसार हम उसका इस्तेमाल करते हैं। तो हमने ये देखा कि गर्म पानी में हम ठंडा पानी डालते हैं, मिक्स करते हैं, तो वो मिश्रण का ताप कुछ अलग ही हो जाता है। ना तो वो गर्म पानी जितना गर्म होता है और ना ही ठंडे पानी जितना ठंडा। इसका ताप इन दोनों के बीच का हो जाता है और इस ताप को हम साम्य ताप कहते हैं।
साम्य ताप को समझने के लिए हम वही पुराना बाल्टी वाला उदाहरण लेते हैं जिनमें दो बाल्टियों को हमने कनेक्ट किया था। एक बाल्टी में जल का स्तर अधिक था और दूसरे बाल्टी में जल का स्तर कम। तो हम जब दोनों को जोड़े तो पानी उच्च स्तर वाले बाल्टी से निम्न स्तर वाली बाल्टी की ओर प्रवाहित होने लगा था। पर आपने सोचा है कि ये प्रवाह कब तक होगा? क्या उच्च स्तर वाली बाल्टी का स्तर पूरा घटकर जीरो हो जाएगा? निम्न स्तर वाली बाल्टी का स्तर मैक्सिमम हो जाएगा? ऐसा तो नहीं होता। ये प्रवाह तब तक होता है जब तक दोनों ही बाल्टियों में जल का स्तर बराबर ना हो जाए। और इसी के साथ-साथ हमने इस कॉन्सेप्ट को ऊष्मा के साथ जोड़ा था। जिस कॉन्सेप्ट में हमने पानी लिया था उसी कॉन्सेप्ट में हमने ऊष्मा ली। पानी के जल के स्तर के स्थान पर हमने ताप लिया। अब हम जब दोनों वस्तुओं को आपस में जोड़ेंगे जिनके तापमान में अंतर हो, तो यहाँ पर भी ऊष्मा उच्च ताप वाली वस्तु से निम्न ताप वाली वस्तु तक प्रवाहित होती है। तो यहाँ पर भी ये प्रवाह कब तक होगा? जब तक दोनों वस्तुओं के ताप बराबर ना हो जाए। और यही ताप को हम कहते हैं साम्य ताप। बच्चों, ऊष्मा के कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए, इसके प्रवाह को बताने के लिए मैंने इस बाल्टी और पानी वाला उदाहरण को लिया। लेकिन ध्यान रखिए कि पानी जो है एक पदार्थ है, पर ऊष्मा ऊर्जा है। तो ये उदाहरण केवल समझने के लिए ही था, क्योंकि हमने पानी को प्रवाहित होते देखा है, पर ऊष्मा को हम देख नहीं पाते, इसलिए मैंने उस उदाहरण का उपयोग किया था। अब हम आगे आ, साम्य ताप की बात करते हैं। साम्य ताप को किस प्रकार ज्ञात किया जा सकता है, इसका भी एक गणितीय सूत्र है। तो आइए इसकी गणना करते हैं। यहाँ पर हमने दो अलग-अलग टेम्परेचर में पानी लिया है। मान लीजिए उच्च ताप वाले पानी का टेम्परेचर T1 है और जो ठंडा पानी हम मिला रहे हैं उसका ताप T2 है। एक बाल्टी में हमने ये दोनों पानी मिला दिया, उसका ताप हो जा रहा है T, यानी कि साम्य ताप है T, और इसकी ही गणना करनी है हमको कि ये कितना होगा। जब हम दोनों पानियों को आपस में मिक्स करते हैं तब ऊष्मा उच्च ताप वाले पानी से निकलकर निम्न ताप वाले पानी में प्रवाहित होने लगती है, यानी गर्म जल से ठंडे जल में। और ये प्रवाह कब तक होगा? जब तक दोनों ही पानी का ताप बराबर ना हो जाए। अब हम जानते हैं ऊष्मा एक ऊर्जा है, तो ऊर्जा संरक्षण के नियम के आधार पर ऊर्जा ना तो उत्पन्न होती है ना ही नष्ट की जाती है, केवल एक रूप से दूसरे रूप में स्थानांतरित होती है। तो यहाँ पर भी जो गर्म पानी से दी गई ऊष्मा वो ठंडे पानी द्वारा ली गई ऊष्मा के बराबर होगी। तो हम सबसे पहले गर्म पानी द्वारा दी गई ऊष्मा निकालते हैं। गर्म पानी से दी गई ऊष्मा, इसका सूत्र हो जाएगा M one S one into T one minus T.
अब ये M1 जो है वो गर्म पानी का द्रव्यमान है, S1 गर्म पानी का की विशिष्ट ऊष्माधारिता। यहाँ पर हमने T1 minus T क्यों लिखा है? क्योंकि यहाँ पर ताप में कमी आएगी। जो गर्म पानी है उसका ताप अधिक था और जब मिक्स करें उसको ठंडे पानी से तो उसका ताप कम हो गया, तो ताप में परिवर्तन हो रहा है, पर यह परिवर्तन कमी को दर्शा रहा है, इसलिए हम यहाँ पर T1 minus T लिखे हैं। अब ठंडे पानी से द्वारा ली गई ऊष्मा वो कितनी होगी? तो यहाँ पर हम लिखेंगे M2 into S two T minus T two. अब M2 जो है वो ठंडे पानी का द्रव्यमान है, कितना हमने ठंडा पानी मिलाया है। S2 ठंडे पानी की विशिष्ट ऊष्माधारिता है। T minus T to ये परिवर्तन है ताप में, और यहाँ पर ठंडे पानी का ताप बढ़ रहा है तो ताप में वृद्धि है, और ठंडे पानी का ताप कम था, साम्य ताप अधिक होगा, इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है T minus T to. तो ऊपर वाला समीकरण और नीचे वाले समीकरण को देखकर जनरली बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। पहले T1 minus T लिखा और नीचे वाले में T minus T to लिख रहे हैं। एक ताप में कमी को दर्शा रहा है और एक ताप में वृद्धि को दर्शा रहा है। अब यहाँ पर यह भी गौर करने वाली बात है कि ऊपर गर्म पानी का समीकरण है, नीचे ठंडे पानी का समीकरण है, तो दोनों की विशिष्ट ऊष्मा तो एक ही होनी चाहिए। हमने S1 और S2 क्यों लिखा? एक्चुअली मैं एक जनरल फार्मूला पहले निकालना चाह रहे हैं ताकि हम इसको कहीं पर भी, अगर हम पानी, एक पानी ले रहे हैं और एक मान लीजिए दूध ले रहे हैं या कोई अन्य द्रव ले रहे हैं, उसको मिला रहे हैं, तब उस कंडीशन में ये वाला फार्मूला इस्तेमाल हो सकता है। तो पहले एक जनरलाइज्ड फार्मूला हम तैयार करना चाह रहे हैं, इसलिए हमने S1 और S2 लिया है। अब ये ऊष्मा संरक्षण के अनुसार एक पदार्थ से दी गई ऊष्मा बराबर दूसरे पदार्थ द्वारा ली गई ऊष्मा होनी चाहिए, तो हम लिख सकते हैं M1 S1 into T1 minus T equal to M2 S2 into T minus T two. चूँकि यहाँ पर दोनों ही पानी थे तो दोनों की विशिष्ट ऊष्मा, मतलब दोनों ही पानी की विशिष्ट ऊष्मा सेम होगी, पदार्थ तो एक ही है, तो हम लिखेंगे S1 बराबर S2। वरना ये जनरलाइज्ड फार्मूला है जो किसी भी पदार्थ, किसी भी दो चीज़ों के मिश्रण के लिए उपयुक्त में किसी भी दो पदार्थ के मिश्रण के लिए उपयोग होता है। अब यहाँ पर S1 बराबर S2 लिखने पर ये दोनों साइड हम कैंसिल कर सकते हैं विशिष्ट ऊष्मा का मान, तो ये जगह M1 into T one minus T equal to M two into T minus T two. इसको सरल करते हैं, M1 को अंदर गुणा कर देते हैं ब्रैकेट के और इधर M2 को भी ब्रैकेट के अंदर गुणा कर देते हैं, तो फॉर्मूला बन जाएगा M1 T one minus M one T equal to M two T minus M two T two.
अब हम पक्षांतर करते हैं, जो T वाला टर्म है उसको एक साइड लिखते हैं, क्योंकि हमको साम्य ताप का समीकरण ज्ञात करना है, साम्य ताप के लिए सूत्र ज्ञात करना है, तो T वाला पूरा एक साइड लिखते हैं, तो ये हो जाएगा m one T one plus M two T two equal to M two T plus M one T. यहाँ से T common लेने पर ब्रैकेट में बचेगा M one plus M two और, अ, बराबर के दूसरे ओर बचेगा M one T one plus M two T two, और यहाँ से T बराबर हो जाएगा M one T one plus M two T two upon M one plus M two. और ये सूत्र है दो अलग-अलग ताप में एक ही पदार्थ को जब मिक्स किया जाता है तो उस मिश्रण का साम्य ताप ज्ञात करने का। तो यहाँ पर मान लीजिए हमने जो गर्म पानी लिया था उसका ताप 80 डिग्री सेल्सियस है और जो ठंडा पानी हमने मिलाया उसका ताप 20 डिग्री सेल्सियस है। अब हम दोनों को मिक्स कर रहे हैं तो इस सूत्र से हमको पता है कि यहाँ पर ताप के साथ-साथ द्रव्यमान का भी बहुत महत्व है। हमको देखना है कि हम गर्म पानी ज़्यादा डाल रहे हैं या ठंडा पानी ज़्यादा डाल रहे हैं। तो एक उदाहरण के रूप में मान लीजिए हम दोनों ही समान द्रव्यमान के पानी को मिला रहे हैं, यानी कि एक लीटर हमने गर्म पानी लिया है जो कि 80 डिग्री सेल्सियस पे है और एक लीटर हमने ठंडा पानी लिया है जो कि 20 डिग्री सेल्सियस पर है। तो इन दोनों के मिश्रण का साम्य ताप कितना होगा, फॉर्मूले में रखते हैं हम, तो ये हो जाएगा T बराबर 80 इंटू वन, क्योंकि एक लीटर पानी था, plus 20 into one upon one plus one, क्योंकि दोनों ही जो पानी था वो एक एक लीटर हमने मिलाया था। तो ये हो जाएगा 80 प्लस 20 अपॉन दो और 100 अपॉन टू इक्वल टू होगा 50 डिग्री सेल्सियस। यानी कि जो साम्य ताप है वो गर्म और ठंडे दोनों ताप के बीच में आएगा। तो इस प्रकार हमें सूत्र का इस्तेमाल करके किसी भी मिश्रण का साम्य ताप ज्ञात कर सकते हैं। अब आइए हम इस ऊष्मा के दूसरे प्रभाव के बारे में बात करते हैं। पहला प्रभाव तो ताप में वृद्धि था। जब ताप में वृद्धि होना बंद हो जाए तो उसके बाद ऊष्मा का दूसरा प्रभाव होता है पदार्थ में प्रसार। ये प्रसार पदार्थ के सभी रूपों में होता है, ठोस में भी होता है, द्रव में भी होता है और गैस में भी होता है। आपने देखा होगा कि जब टेलीफोन के तार या बिजली के तार दो खंभों के बीच में खींचे जाते हैं तो बिल्कुल कस के नहीं खींचे जाते, बल्कि इनको ढीला छोड़ दिया जाता है। वैसे ही आपने देखा होगा कि जब रेलवे लाइन की पटरियां बिछाई जाती हैं तो दो पटरियों के बीच में भी गैप छोड़ दिया जाता है। कभी आपने सोचा है कि ऐसा क्यों होता होगा?
तो यहाँ पर ऊष्मा का प्रभाव हमको प्रसार के रूप में देखने को मिलता है। जब गर्मी होती है तो तारों में प्रसार हो जाता है और इसके कारण ये तार ढीले हो जाते हैं, जबकि वहीं जब ठंड आती है तो ऊष्मा कम होने के कारण इनमें खिंचाव आने लगता है और तार तनने लगते हैं और तनाव के कारण ये तार टूट भी सकते हैं, इसलिए इनको ढीला बांधा जाता है। वैसे ही पटरी की बात करें, पटरी तेज धूप में सूरज के नीचे तपते रहती है और उसमें ऊष्मीय प्रसार हो जाता है। यदि पटरियों में गैप ना छोड़ा जाए तो प्रसार के कारण उनको जगह नहीं मिलेगी। जब पटरियाँ फैलने लगेगी तो उनको फैलने के लिए जगह चाहिए और अगर जगह नहीं मिलेगी तो और इस प्रसार के कारण ही रेलवे ट्रैक की पटरियाँ रेखीय ना होकर आड़ी तिरछी हो जाएँगी। किसी पदार्थ में ऊष्मा के कारण जो प्रसार होता है उसे ऊष्मीय प्रसार कहते हैं और ये प्रसार सभी पदार्थ में होता है, यानी कि पदार्थ के तीनों रूप में होता है, किसी में कम होता है और किसी में ज़्यादा होता है। तो आइए सबसे पहले हम ठोस में ऊष्मीय प्रसार की चर्चा करें। ठोस की बनावट तीन तरह से हो सकती है। केवल ठोस एक विमा के रूप में भी फैला हो सकता है, जैसे कि एक तार और छड़ के रूप में, तो इसकी केवल लंबाई होगी, या फिर हम यूँ कह सकते हैं कि ये बनावट एक रेखा के रूप में होगी। ठोस में दो विमाएं भी हो सकती हैं, यानी कि ठोस एक चादर के रूप में होगा, तो इसमें क्षेत्रफल होगा। ठोस की बनावट त्रिविमा भी हो सकती है, यानी कि इसमें लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों हो, यानी कि ये ठोस आयतन के रूप में भी हो सकता है। तो इस प्रकार हमारे पास तीन प्रकार के ऊष्मीय प्रसार गुणांक होते हैं। सबसे पहला है रेखीय प्रसार गुणांक। जब कोई ठोस एक रेखा के रूप में हो, यानी कि तार और छड़ के रूप में है, तो वो केवल लंबाई के रूप में ही होगा। जब हम उसमें ऊष्मा देंगे, उसे गर्म करेंगे, तो प्रसार केवल उसकी लंबाई में होगा। तो रेखीय प्रसार गुणांक का सूत्र होता है लंबाई में वृद्धि अपॉन प्रारंभिक लंबाई इनटू ताप में वृद्धि। रेखीय प्रसार गुणांक वह प्रसार होता है जो किसी भी ठोस में इकाई लंबाई की छड़ में एक, एक डिग्री सेल्सियस ताप देने पर हो। यहाँ पर रेखीय प्रसार गुणांक को हम अल्फा से दर्शाते हैं। अल्फा बराबर हो जाएगा delta L upon L into delta T, जहाँ एल लंबाई में वृद्धि है और एल उसकी प्रारंभिक लंबाई, डेल्टा टी ताप में वृद्धि है। तो इस प्रकार हम देखें रेखीय प्रसार गुणांक का मात्रक क्या होगा।
लंबाई में वृद्धि यानी कि लंबाई का मात्रक मीटर और नीचे है प्रारंभिक लंबाई, इसका मात्रक भी मीटर होगा। तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे, बचा क्या? ताप में परिवर्तन यानी कि ताप का मात्रक, और इसको हम ले रहे हैं डिग्री सेल्सियस में। तो रेखीय प्रसार गुणांक का मात्रक होगा प्रति डिग्री सेल्सियस। और इस सूत्र से हम चाहें तो कितनी वृद्धि हुई है तार में उसकी गणना भी कर सकते हैं, क्योंकि डेल्टा एल बराबर होगा alpha into L into delta T, यानी कि लंबाई में वृद्धि बराबर रेखीय प्रसार गुणांक इंटू प्रारंभिक लंबाई इंटू ताप में वृद्धि। अब हम ठोस के दूसरे प्रकार की बनावट लेते हैं जो कि एक समतल चादर के रूप में है। इसमें दो विमाएं होंगी, चाहे वो आयताकार में हो चाहे वो गोलाकार में हो, पर इसकी दो विमाएं होंगी। तो जब हम इसको गर्म करेंगे तो इसके दोनों विमाओं में वृद्धि होगी, यानी कि हम कह सकते हैं कि इसके पूरे क्षेत्रफल में वृद्धि होगी। इसलिए हम यहाँ पर ज्ञात करेंगे क्षेत्रीय प्रसार गुणांक। क्षेत्रीय प्रसार गुणांक को हम दर्शाते हैं बीटा से, और बीटा का फॉर्मूला होता है क्षेत्रफल में वृद्धि अपॉन प्रारंभिक क्षेत्रफल इंटू ताप में वृद्धि। एक्चुअली क्षेत्रीय प्रसार गुणांक ठोस में वह प्रसार है जो कि इकाई क्षेत्रफल के, अ, समतल चादर को एक डिग्री सेल्सियस ताप देने पर होता है। और यहाँ पर हम बीटा बराबर लिख सकते हैं delta A upon A into delta T, जहाँ डेल्टा ए क्षेत्रफल में वृद्धि है और ए उसका प्रारंभिक क्षेत्रफल और डेल्टा टी ताप में वृद्धि है। यहाँ से हम क्षेत्रीय प्रसार गुणांक का यदि मात्रक निकालें तो यहाँ पे क्षेत्रफल और क्षेत्रफल का मात्रक ऊपर और नीचे से कैंसिल हो जाएगा, बचा क्या ताप का मात्रक। तो यहाँ पर क्षेत्रीय प्रसार गुणांक का भी मात्रक होगा प्रति डिग्री सेल्सियस। और इस सूत्र की सहायता से हम क्षेत्रफल में वृद्धि ज्ञात कर सकते हैं। क्षेत्रफल में वृद्धि बराबर होगा beta into A into delta T, यानी कि क्षेत्रीय प्रसार गुणांक इंटू प्रारंभिक क्षेत्रफल इंटू ताप में वृद्धि। अब हम ठोस के तीसरे प्रकार की बनावट को लेते हैं जिसमें इसकी तीनों विमाएं हैं, यानी कि लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, ये तीनों होंगे। यानी कि यूं कहें कि ये ठोस एक आयतन के रूप में होगा। तो जब इसको हम गर्म करेंगे तो इसकी तीनों विमाओं में प्रसार होगा और इसके कारण इसके पूरे आयतन में प्रसार होगा। तो आयतन प्रसार गुणांक जिसको हम दर्शाते हैं गामा से, इसका सूत्र हो जाएगा गामा बराबर आयतन में वृद्धि अपॉन प्रारंभिक आयतन इंटू ताप में वृद्धि, और गामा बराबर होगा delta V upon V into delta T, और यहाँ पर भी इसका मात्रक हो जाएगा प्रति डिग्री सेल्सियस। इस सूत्र की सहायता से हम आयतन में वृद्धि भी ज्ञात कर सकते हैं। डेल्टा वी बराबर होगा gamma into V into delta T, यानी कि आयतन में वृद्धि बराबर आयतन प्रसार गुणांक इंटू प्रारंभिक आयतन इंटू ताप में वृद्धि। ये जो आयतन प्रसार गुणांक है वो ठोस में वह प्रसार है जो इकाई आयतन के पदार्थ में एक डिग्री सेल्सियस ताप देने पर होता है। अब ये तीनों प्रसार गुणांक ठोस में ही हैं और ये ठोस के अलग-अलग बनावटों के कारण है, तो इन तीनों में संबंध भी होगा, यानी कि अल्फा, बीटा और गामा में क्या संबंध है। हम जानते हैं कि रेखीय प्रसार गुणांक में केवल एक ही विमा में परिवर्तन हो रहा है, जबकि क्षेत्रीय प्रसार गुणांक में दोनों विमा में परिवर्तन हो रहा है। तो हम क्षेत्रीय प्रसार गुणांक बीटा बराबर लिख सकते हैं टू अल्फा, यानी कि वो एक विमा का दुगना होगा क्योंकि उसमें दो विमाएं हैं। वैसे ही यदि हम गामा की बात करें यानी कि आयतन प्रसार गुणांक की, तो उसमें तीन विमाओं में परिवर्तन हो रहा है। तो यहाँ पर हम गामा बराबर लिख सकते हैं थ्री अल्फा, यानी कि रेखीय प्रसार गुणांक का वो तीन गुणा होगा। यदि हम अल्फा, बीटा और गामा का अनुपात निकालें, यानी कि alpha is to beta is to gamma लें, तो ये होगा one is to T is to three. आइए अब ऊष्मीय प्रसार को अब हम एक क्रियाकलाप द्वारा समझने की कोशिश करते हैं।
बच्चों, कई बार हम अपने घरों में देखते हैं कि स्टील के जो टिफ़िन के डब्बे होते हैं या दवाई की जो बोतलें होती हैं, जब उनको हम खोलने का प्रयास करते हैं तो उनके ढक्कन खुलते नहीं हैं। सामान्य रूप में वो खुल नहीं पाते, परंतु जब हमें उनको हम गर्म पानी में थोड़ा सा थोड़ी देर डुबो कर रखें और उसके बाद निकाल कर उसको खोलने का प्रयास करते हैं तो वो आसानी से खुल जाते हैं। क्या लगता है आपको, ऐसा क्यों होता होगा? चलिए यहाँ भी हम एक क्रियाकलाप करते हैं। देखिए, यहाँ पर मेरे पास एक लोहे की छोटी सी बॉल है और ये है लोहे की एक पट्टी जिसमें ये एक छेद बना हुआ है और इस छेद से ये देखिए तो ये लोहे की बॉल जो है वो आसानी से ये देखिए आर पार हो जा रही है। ठीक है, अब हम एक काम करते हैं, हम इस लोहे की बॉल को गर्म करते हैं। ये देखिए, ये ब्लोअर है और इस ब्लोअर की सहायता से हम इसको गर्म कर रहे हैं। इसे अच्छी तरह गर्म कर लें।
अब लोहे का बॉल लाल गर्म होने के कारण इसका आयतन बढ़ गया है और इसलिए गर्म बॉल पट्टी के छेद से आर-पार नहीं हो पा रहा है।
आइए अब हम द्रव में ऊष्मीय प्रसार के बारे में चर्चा करते हैं। हम जानते हैं कि द्रव की कोई निश्चित आकृति नहीं होती, वो जिस बर्तन में रखा जाता है वो उसी आकृति का हो जाता है। तो यदि हमको किसी द्रव को गर्म करना है तो सबसे पहले उस ठोस बर्तन को गर्म करना होगा जिसमें वो द्रव रखा गया है। तो जब हम उस ठोस बर्तन को गर्म करते हैं, ऊष्मा देते हैं, तो पहले प्रसार द्रव में नहीं होता, पहले प्रसार होता है उस बर्तन में जिसमें कि वो द्रव रखा गया है। इसका मतलब द्रव में दो प्रकार के प्रसार होते हैं, एक होता है वास्तविक प्रसार और दूसरा होता है आभासी प्रसार। वास्तविक प्रसार तो उस द्रव में होता है, लेकिन आभासी प्रसार तब होता है जब उस बर्तन में प्रसार हो रहा हो। तो आइए इसको और अच्छे तरीके से समझने के लिए एक क्रियाकलाप करते हैं।
बच्चों, इस एक्टिविटी को करने के लिए हम एक कांच की राउंड बॉटम फ्लास्क लेते हैं और इसमें रंगीन द्रव भर देंगे ताकि ये द्रव हमें स्पष्ट रूप से दिखाई दे। अब इस फ्लास्क के मुंह को हम कॉर्क की सहायता से बंद कर देंगे और इसमें एक पतली पारदर्शी नली लगा देंगे। हम जानते हैं कैपिलरी के कारण इस नली में ये द्रव ऊपर की ओर बढ़ने लगेगा। मान लीजिए इसका लेवल इस नली में V1 से दर्शाया जा रहा है। इस लेवल को हम ए बिंदु से मार्क कर देते हैं। अब इस द्रव को हम गर्म करेंगे, लेकिन जब इस द्रव को गर्म किया जाएगा तो जो दी गई ऊष्मा है वो सबसे पहले इस कांच की फ्लास्क तक पहुंचेगी। मतलब सबसे पहले इस कांच के फ्लास्क में ऊष्मीय प्रसार होगा और जब इस कांच के फ्लास्क में ऊष्मीय प्रसार होगा तो इसका आयतन बढ़ जाएगा, जिसके कारण इस परख नली में द्रव का लेवल नीचे की ओर गिर जाएगा। इसे हम V2 से दर्शाते हैं और हम इसे B बिंदु से मार्क करेंगे। ये पारदर्शी परख नली में जो द्रव के लेवल में परिवर्तन आया वो इस बर्तन में प्रसार के कारण हुआ। अब जब हम ऊष्मा देते जाएंगे तो द्रव में प्रसार होना शुरू होगा और द्रव में प्रसार के कारण अब इस परख नली में लेवल V2 से बढ़कर V3 हो जाएगा, जिसे हम C बिंदु से मार्क करते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि यहाँ पर इस नली में द्रव के तीन लेवल थे, V1, V2 और V3, और जो आभासी प्रसार हुआ है वो V3 minus V1 होगा, यानी कि A से C तक आभासी प्रसार हुआ, लेकिन वास्तविक प्रसार B से C तक है, यानी कि V3 minus V2 होगा।
द्रव का आभासी प्रसार में बर्तन के प्रसार को नजरअंदाज कर दिया जाता है, लेकिन वास्तविक प्रसार में बर्तन के प्रसार को भी ध्यान में रखा जाता है। इसलिए BC बराबर होगा AC plus AB, यानी हम यूँ कह सकते हैं कि द्रव का वास्तविक प्रसार बराबर द्रव का आभासी प्रसार प्लस बर्तन का प्रसार। तो बच्चों, इस क्रियाकलाप द्वारा हमने जाना कि द्रव का वास्तविक प्रसार उसके आभासी प्रसार और बर्तन के प्रसार के योग के बराबर होता है। तो हम ये जान चुके हैं कि किसी भी द्रव को गर्म करें तो उसमें प्रसार होता है, लेकिन जल के साथ, पानी के साथ एक नैसर्गिक बात होती है। जब उसको 0 से 4 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाए तो उसमें प्रसार ही नहीं होता। इसे हम जल का एनामोलस बिहेवियर कहते हैं और यही वो व्यवहार है जल का जिसके कारण ठंडे प्रदेशों में जब तालाबों की ऊपरी सतह पर बर्फ जम जाती है, उस समय भी जलीय जीव जंतु सुरक्षित रहते हैं। पर वो कैसे? इसका उत्तर जल के इस नैसर्गिक व्यवहार पर ही छुपा हुआ है। जब हम उसे गर्म करना शुरू कर रहे हैं 0 से 4 डिग्री सेल्सियस तक, तो वो नहीं फैलता। 4 डिग्री सेल्सियस के बाद उसे गर्म करें तो वो फैलना शुरू होता है, यानी कि 4 डिग्री सेल्सियस पर जल का आयतन सबसे न्यूनतम होता है। और सूत्र अनुसार हम देखें तो घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। इसका मतलब 4 डिग्री सेल्सियस पर जल का घनत्व सबसे अधिक होता है और हम जानते हैं कि अधिक घनत्व वाला पदार्थ कम घनत्व वाले पदार्थ में डूब जाता है। अब इसके आधार पर हम समझते हैं कि जलीय जीव जंतु कैसे सुरक्षित रखते हैं। ठंडे प्रदेशों में जब तापमान गिरने लगता है, गिरते हुए तापमान जब 4 डिग्री सेल्सियस पर पहुंचा, उस समय तालाब के ऊपर की सतह का जल, उसका घनत्व सबसे अधिक हो जाएगा क्योंकि वो 4 डिग्री सेल्सियस पे पहुंच चुका होगा। अब वो घनत्व अधिक होने के कारण नीचे के जल की तुलना में भारी हो जाएगा और वो नीचे की तरफ आ जाएगा। मतलब अब जो तली में पानी है वो कितने डिग्री सेल्सियस पे होगा? 4 डिग्री सेल्सियस पर। अब धीरे-धीरे ठंड बढ़ने के साथ-साथ तापमान और गिरते जाएगा, 0 पर पहुंचेगा, उसके बाद बर्फ जमना शुरू हो जाएगा। यानी कि तालाब की ऊपरी सतहों पर बर्फ जम चुकी होगी, तालाब बर्फ से ढक चुके होंगे, पर जो तली का पानी है वो अभी भी 4 डिग्री सेल्सियस पर ही रहेगा और सारे जलीय जीव जंतु उस समय उस नीचे की तली की पानी में पहुँच जाते हैं जहाँ पर पानी चार डिग्री सेल्सियस पे हो, मतलब अभी भी वो द्रव अवस्था में ही रहता है। यानी कि तालाब में ऊपर की सतह पर बर्फ जमे होने के बावजूद भी नीचे की सतह में तली में चार डिग्री सेल्सियस में पानी मौजूद होने के कारण जलीय जीव जंतु सुरक्षित रहते हैं। और बाद में जब तापमान बढ़ता है, बर्फ पिघल चुकी होती है, तो वो सारे जीव जंतु वापस तालाब की सतह में ऊपर आ जाते हैं। अब हम बात करते हैं पदार्थ के तीसरे रूप यानी कि गैस में ऊष्मीय प्रसार की। हम जानते हैं कि किसी भी गैस की अवस्थाओं को तीन राशियों द्वारा बताया जाता है, वो है ताप, दाब और आयतन। अब हम किसी भी गैस को ऊष्मा दे रहे हैं, मतलब उसके ताप को बढ़ा रहे हैं, तो किन किन चीज़ों में परिवर्तन हो सकता है, उसके दाब में और उसके आयतन में। इसलिए गैस में जो प्रसार होता है वो दो तरीके से हो सकता है, एक तो नियत दाब पर और दूसरा नियत आयतन पर। वैसे तो गैस की कोई निश्चित आकृति या आकार नहीं होता, ना ही उसका कोई निश्चित आयतन होता है। जिस वस्तु में, जिस जगह पे, जिस कमरे में गैस भरी होती है वो उसकी आकृति और उसके आयतन के बराबर हो जाती है। तो यहाँ पर जब गैस में ऊष्मीय प्रसार होगा तो उसमें आयतन प्रसार ही होगा। इसलिए हम दोनों ही स्थितियों में आयतन प्रसार गुणांक की ही बात करेंगे। तो पहली स्थिति यानी कि नियत दाब पर गैस में ऊष्मीय प्रसार देखते हैं। जब हम गैस के दाब को नियत रखें और उसमें ऊष्मा देते जाएं तो नेचुरली उसके आयतन में प्रसार होगा और इस आयतन प्रसार गुणांक को हम दर्शाते हैं गामा पी से। यहाँ पर दाब नियत है इसलिए हमने पी लिखा है छोटा सा। तो गामा पी बराबर हो जाएगा आयतन में वृद्धि अपॉन प्रारंभिक आयतन इंटू ताप में वृद्धि। तो गामा पी बराबर होगा delta V upon V into delta T और इसका मात्रक भी होगा प्रति डिग्री सेल्सियस और इसका मात्रक होगा प्रति डिग्री सेल्सियस। बच्चों, यदि हम एक गुब्बारे को मोमबत्ती के सामने रख दें तो क्या होता है? वो गुब्बारा फूट जाता है। पहले मैं भी यही सोचती थी कि गुब्बारा इसलिए फूटता होगा क्योंकि मोमबत्ती से उस गुब्बारे की रबर जल जाती होगी, पर ऐसा नहीं होता। ये गैस के ऊष्मीय प्रसार का उदाहरण है जो कि नियत दाब पर हो रहा है। उस गुब्बारे में जो हवा भरी है उसका दाब नियत है। अब आप उसको मोमबत्ती की सहायता से ऊष्मा प्रदान कर रहे हैं तो क्या होगा? उसके आयतन में प्रसार होगा और आयतन में प्रसार होने के कारण ही वो गुब्बारा फूट जाएगा।
अब हम गैस में दूसरे प्रकार के ऊष्मीय प्रसार की बात करते हैं, जो कि नियत आयतन पर है। अब हम ऊष्मा दे रहे हैं, यानी कि ताप दे रहे हैं, और हमने आयतन को नियत रखा है, तो किसमें वृद्धि होगी? उसके दाब में वृद्धि होगी। तो इस प्रकार जो ऊष्मीय प्रसार गुणांक है उसे हम गैस का दाब प्रसार गुणांक के नाम से जानते हैं। ये दाब प्रसार गुणांक को हम दर्शाएंगे गामा we से, और ये होगा दाब में वृद्धि अपॉन प्रारंभिक दाब इंटू ताप में वृद्धि, यानी कि गामा we बराबर delta P upon P into delta T, और इसका मात्रक भी होगा प्रति डिग्री सेल्सियस। बच्चों, प्रेशर कुकर भी इसी सिद्धांत पर काम करता है। यदि हम किसी खुले पतीले में दाल बनाते हैं तो उसको बनने में बहुत टाइम लगता है, जबकि उसी दाल को हम कुकर में चढ़ाते हैं तो एक दो सीटी में वो बहुत जल्दी ही पक जाता है। ऐसा क्यों होता है? तो यहाँ पर गैस का ऊष्मीय प्रसार जो कि नियत आयतन पर है, तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट आता है गैस में ऊष्मीय प्रसार का, जो कि नियत आयतन पे है। हम जानते हैं कि उस कुकर के अंदर आयतन नियत है, जो गैस भरी है उसका। अब हम उसको ऊष्मा दे रहे हैं, गर्म कर रहे हैं, तो क्या होगा? उसके दाब में वृद्धि हो जाएगी और उसी दबाव के कारण ही वो दाल जल्दी पक जाएगी, क्योंकि तापमान तो हम लोग दोनों स्थिति में बराबर दे रहे हैं, उस खुले पतीले को भी और इस प्रेशर कुकर को भी। तो प्रेशर कुकर में दाब बढ़ जाने के कारण ही उसमें रखी हुई दाल आसानी से पक जाती है और बहुत जल्दी पक जाती है। तो इस प्रकार हम अपने दैनिक जीवन में ऊष्मीय प्रसार के कई उदाहरण देखते ही रहते हैं। तो आइए इसको और अच्छे तरीके से समझने के लिए एक क्रियाकलाप करते हैं।
क्रियाकलाप सात। कांच की एक छोटी सी खाली बोतल के मुंह पर पानी की कुछ बूंदें लगाएं और मुंह को सिक्के से ढक दें। अब हाथों को आपस में रगड़कर गर्म करें और आधे मिनट के लिए बोतल को हाथ से पकड़ें। आपको सिक्का नाचता नजर आएगा।
अब हम बात करते हैं इस ऊष्मा के तीसरे प्रकार के प्रभाव की। हम ऊष्मा देते जा रहे हैं और ताप में वृद्धि ना हो तो उसकी अवस्था में भी परिवर्तन हो सकता है, और ये अवस्था में परिवर्तन दो तरीके से हो सकता है। हम जानते हैं कि जब हम ठोस को गर्म करते हैं तो वो द्रव में परिवर्तित हो जाता है, द्रव को गर्म करते हैं तो वो गैस में परिवर्तित हो जाता है। एक बहुत ही अच्छा उदाहरण है हमारे पास बर्फ का।
यदि हम बर्फ़ को ऊष्मा देते हैं तो वो पानी बन जाता है, पानी को ऊष्मा देते हैं तो वो भाप में परिवर्तित हो जाता है। तो इसी प्रकार यहाँ पर प्रसार तो हो रहा है, क्योंकि ठोस में अणु बहुत पास-पास है, द्रव में थोड़े दूर-दूर और गैस में बहुत दूर। तो यूँ कह सकते हैं पदार्थ में प्रसार तो हो रहा है, साथ-साथ पदार्थ की अवस्था भी चेंज हो गई, ठोस से द्रव हो गया, द्रव से वो गैस बन गया। तो इस प्रकार हम अवस्था परिवर्तन भी एक प्रभाव ले सकते हैं ऊष्मा का। और ऊष्मा की वो मात्रा जो किसी भी पदार्थ की अवस्था को परिवर्तित कर दे, उसे हम कहते हैं गुप्त ऊष्मा। तो इस गुप्त ऊष्मा के कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझने के लिए चलिए हम एक क्रियाकलाप करते हैं।
तो आइए बच्चों, इस एक्टिविटी को करने के लिए हम एक बीकर में बर्फ के कुछ टुकड़े लेते हैं और थर्मामीटर की सहायता से इसके ताप को नोट करते जाएँगे। जैसे जैसे हम बर्फ को गर्म करेंगे, बर्फ पिघलने लगेगी और थर्मामीटर में तापमान में परिवर्तन होता दिखाई देगा। तो हम इस बर्फ की अवस्था में चेंज के साथ-साथ इस थर्मामीटर में तापमान को भी नोट करते जाएँगे और एक ग्राफ बनाएँगे जो कि ऊष्मा और ताप के बीच में होगा। हम गर्म करते जा रहे हैं, इसका मतलब बर्फ को ऊष्मा देते जा रहे हैं। ऊष्मा धीरे धीरे ये दी गई ऊष्मा बर्फ को ठोस अवस्था से धीरे धीरे द्रव अवस्था में लाने का प्रयास करेगी। उसके बाद भी इसको यदि ऊष्मा दी जाए तो द्रव अवस्था धीरे धीरे वाष्प में बदलने लगेगी। इन तीनों अवस्थाओं के बीच में हम लगातार थर्मामीटर के तापमान को नोट करते जाएँगे और इसे ग्राफ के रूप में दर्शाते जाते हैं। हमने ये देखा कि गर्म करने पर पदार्थ का ताप बढ़ता जा रहा है। एक ताप पहुँचने पर पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन होने लगता है। इस स्थिति में पदार्थ का ताप बढ़ना रुक जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्म करने पर जो प्राप्त की गई ऊष्मा है वो पदार्थ के ताप को बढ़ाने की जगह उसके अवस्था परिवर्तन में व्यय हो जाती है। और इसीलिए यहाँ पर हम देखें इस ग्राफ से एक ही ताप पर इस पदार्थ की दो अवस्थाएँ मौजूद हैं। ये ठोस में भी मौजूद है और द्रव में भी मौजूद है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्म करने पर प्राप्त की गई ऊष्मीय ऊर्जा पदार्थ का ताप बढ़ाने की जगह उसके अवस्था परिवर्तन में व्यय हो जाती है और इसीलिए एक ही तापमान पर हमको पदार्थ की दो अवस्थाएँ देखने को मिलती हैं।
चूँकि यह दी गई अथवा पदार्थ से ली गई ऊष्मा ताप में वृद्धि के रूप में नहीं दिखाई पड़ रही, इसलिए इसे हम गुप्त ऊष्मा के नाम से जानते हैं। और ये गुप्त ऊष्मा दो प्रकार की हो सकती है। इस ग्राफ से हम देखें तो जब हम बर्फ को ऊष्मा देते जा रहे थे तो उसका ताप बढ़ते जा रहा था, लेकिन एक ऐसा ताप आया जहाँ पर पदार्थ की दो अवस्थाएँ एक साथ मौजूद थी, ठोस और द्रव, यानी कि बर्फ और पानी दोनों अवस्थाओं में पदार्थ मौजूद था। इस तापमान पर दी गई ऊष्मा केवल पदार्थ को ठोस से द्रव में परिवर्तित करने के लिए ही उपयुक्त हो रही है, इसलिए इस ऊष्मा को हम कहते हैं गलन की गुप्त ऊष्मा। फिर आगे हम ऊष्मा प्रदान करते जा रहे हैं, फिर ताप बढ़ते जा रहा है। फिर एक ऐसा ताप आता है जहाँ पर पदार्थ की दो अवस्थाएँ मौजूद हैं, द्रव और वाष्प, यानी यहाँ पर पानी और वाष्प दोनों एक साथ मौजूद हैं और इस ताप पर जो ऊष्मा दी जा रही है वो द्रव को वाष्प में बदलने के लिए उपयोग हो रही है, इसलिए इस ऊष्मा को हम कहते हैं वाष्पन की गुप्त ऊष्मा।
इस क्रियाकलाप द्वारा हमने जाना कि जब ताप में वृद्धि ना हो तो उस ताप में पदार्थ की अवस्था में भी परिवर्तन किया जा सकता है, या हम यूँ कहें कि पदार्थ की अवस्था में परिवर्तन हो जाता है। तो इस प्रकार गुप्त ऊष्मा दो भागों में विभाजित की जाती है, एक गलन की गुप्त ऊष्मा और दूसरी वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। गलन की गुप्त ऊष्मा वह ऊष्मा की मात्रा है जो ताप में वृद्धि किए बिना ही ठोस को द्रव अवस्था में परिवर्तित कर दे, जबकि वाष्पन की गुप्त ऊष्मा ऊष्मा की वह मात्रा है जो कि ताप में वृद्धि किए बिना ही द्रव को गैस में परिवर्तित कर दे। या हमने देखा कि बर्फ जो है वो पिघलकर पानी में बदल रही थी और एक ऐसा ताप था जहाँ पर बर्फ और जल दोनों का ताप एक ही था, लेकिन उस एक ही ताप में उसकी दो अवस्थाएँ थी, वो बर्फ के रूप में भी मौजूद था, वो जल के रूप में भी मौजूद था। तो इस ताप पर जो ऊष्मा की मात्रा दी गई है वो कहलाएगी गलन की गुप्त ऊष्मा। वैसे ही हमने देखा कि एक निश्चित ताप पर जल भी था और वहाँ पर वाष्प भी था।
तो इस ताप पर जो ऊष्मा दी गई है वो कहलाती है वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। गुप्त ऊष्मा को हम L से दर्शाते हैं और यदि हम सूत्र देखें तो दी गई ऊष्मा की मात्रा Q बराबर होती है m इंटू एल, यानी कि द्रव्यमान इंटू गुप्त ऊष्मा। यहाँ पर हमने सूत्र देखा Q बराबर m इंटू एल, तो यहाँ से L बराबर हो जाएगा Q अपॉन M, यानी कि हम गुप्त ऊष्मा का मात्रक निकालें तो वो हो जाएगा जूल प्रति केजी। जूल ऊष्मा का मात्रक और केजी द्रव्यमान का मात्रक। तो इस प्रकार यदि आपके पास एक कथन है कि बर्फ की गलन की गुप्त ऊष्मा 80 किलो कैलोरी प्रति केजी है, तो इसका क्या मतलब होता है? हम जानते हैं कि बर्फ 0 डिग्री सेल्सियस पर जमने लगती है, तो इस कथन का यह अर्थ है कि 0 डिग्री सेल्सियस पर 1 केजी बर्फ को 1 किलो पानी में बदलने के लिए जितनी ऊष्मा की मात्रा दी जानी है वो 80 किलो कैलोरी होगी।